Welcome back to the video. और बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन था या रहता है या आगे भी होगा, आपका भी ये क्वेश्चन होगा कि जैसे मैं कहता हूँ कि 20-25 साल तक इन्वेस्ट करो, तो क्या एक ही फंड 20-25 साल तक बेहतरीन Perform करते रहेगा? क्या करते रहेगा? तो दोस्तों यहाँ पे नहीं, हो सकता है नहीं Perform करे या हो सकता है करे भी। और Mutual Fund को चेंज कब करे, कैसे करे, ये भी क्वेश्चन रहता है। तो देखो, Mutual Fund को आपको जैसे एक कैटेगरी मैंने मान लिया, चलो Small Cap से स्टार्ट करते हैं, सबसे ज़्यादा रिटर्न तो इंडियन उसी को देना है, तो Small Cap की बात करते हैं। तो Small Cap की कैटेगरी में अगर आप बेस्ट फंड उठा के देखते हो, अभी एसबीआई का एक फंड आप ले लो, नॉर्मल सा ग्रो ऐप पे आप चेक करोगे उसका लास्ट 2013 से अभी तक का रिटर्न, तो 2013 से अभी तक वो 24, 22, 24, 25% का रिटर्न दे रही है। एनुअलाइज्ड की बात कर रहे हैं। एक्सिस पिछले पाँच साल पाँच साल पहले ही उसका जन्म ही हुआ एक्सिस के Small Cap का, तो पिछले पाँच साल से वो बेहतरीन एवरेज रिटर्न अगर एनुअलाइज्ड देखोगे तो 24-25 के आसपास उसका भी है, निपॉन का भी 24-25 के पास है। तो इसीलिए मैंने आपको बताया है कि जब भी Mutual Fund को आप रिव्यू करते हैं अपना पोर्टफोलियो, तो एक साल, हर साल मैंने बोला हर साल उसको रिव्यू करो, हर साल देखो और एक साल के रिटर्न के आधार पर डिसीजन मत लो। अगर आपको Mutual Fund चेंज करना होता है, अगर एक साल, दो साल, तीन साल तक लगातार Mutual Fund अपने कैटेगरी को अंडर Perform कर रही है और निफ्टी से भी खराब रिटर्न दे रही है, निफ्टी 50 जो हमारा इंडेक्स, मेन इंडेक्स फंड है, उससे भी खराब रिटर्न दे रही है, तो आप उसको चेंज कर दो। लेकिन अब पता चला कि एक साल वो अच्छा दे रही थी, दूसरे साल उसने खराब दिया, आपने तीसरे साल चेंज कर दिया फंड को, ये आप गलती करोगे। क्यों? आप उठा के देख लो Nippon India small cap fund का या फिर एसबीआई के Small Cap फंड का हिस्ट्री, पीछे में 2-3 साल ऐसे आए हैं जिसमें लगातार जो Small Cap फंड का जो आ, ये म्यूचुअल फंड्स थे वो डिक्लाइन फेज में थे, ये रिटर्न नहीं दे रहे थे 2 साल 3 साल तक लगातार। अगर वहाँ पे टॉप पे किसी इन्वेस्ट कर दिया होगा तो उसको 3 साल तक पॉजिटिव रिटर्न नहीं दिखा होगा, बट अभी देखो फिर अच्छा किया। तो जो फंड्स होते हैं वो ऐसे ही काम करते हैं, ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया। तो हो सकता है कि अभी आपने उस फंड में इन्वेस्ट किया, अगले साल वो बेहतर Perform ना करे, अगले साल कोई और बेहतर Perform करे, लेकिन फिर उसके अगले साल वो बेहतर Perform करे, तो हम एवरेज रिटर्न देखेंगे। हम बेस्ट फंड्स इन कैटेगरी का बात करते हैं, बेस्ट फंड इन कैटेगरी का नहीं। एक कैटेगरी में एक ही बेहतर फंड नहीं हो सकता है, एक कैटेगरी में कई सारे बेहतर फंड हो सकते हैं। तो अगर आप पहले से एक फंड में, जैसे अगर अभी मैं इन्वेस्टमेंट किसी को स्टार्ट करना है Small Cap के अंदर में, तो मैं कहूँगा कि एक्सिस Small Cap के फंड के अंदर में आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करें, क्योंकि अभी वो बेस्ट Perform कर रहा है कैटेगरी के अंदर में। लेकिन अगर आप कोटक Small Cap के अंदर में इन्वेस्टेड है पहले से, तो मैं नहीं कहूँगा कि कोटक को हटा के आप एक्सिस में डाल दो पैसा। क्यों? क्योंकि कोटक भी अच्छा खासा Perform कर रहा है। हाँ, बेस्ट तो अब एक्सिस है, सबसे ज़्यादा रिटर्न वो दे रहा है, लेकिन अगर आप एक कैटेगरी की बात करें या फिर निफ्टी 50 इंडेक्स की बात करें या फिर एक एवरेज रिटर्न की बात करें, तो वहाँ पे कोटक काफ़ी अच्छा Perform कर रहा है, वो बुरा Perform नहीं कर रहा है। तो अगर आप पहले से इन्वेस्टेड हैं तो आप कोटक में इन्वेस्टेड रहेंगे और उसी को कंटिन्यू करेंगे। लेकिन आप नया इन्वेस्टमेंट देखो, न्यू इन्वेस्टमेंट में और पहले से जो इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं उसके अंदर एवरेज आउट करने में अंतर होता है। नया इन्वेस्टमेंट अगर आज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ तो मैं बेस्ट फंड्स हर कैटेगरी के सेलेक्ट करके उसके अंदर इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करूंगा। अगर मैं पहले से इन्वेस्टमेंट हूं और वो इस साल बेस्ट Perform नहीं कर रहे हैं, तो फिर मैं वेट करूंगा कि अगले साल वो कैसा Perform करे या फिर उसके अगले साल वो कैसा Perform कर रहे हैं। अगर 2-3 साल तक नहीं अच्छा Perform कर रहे तो ही एग्जिट करेंगे हम उस फंड से, नहीं तो कई बार ऐसा हुआ है कि एक साल दो साल तक फंड अच्छा Perform नहीं करते, उसके साथ उसके बाद बढ़िया Perform करने लगते हैं। और ऐसा स्टॉक्स के साथ भी होता है। अभी आप देख लो एच डी एफ सी का, पूरी एच डी एफ सी के पूरा ग्रुप का जो स्टॉक्स है वो पिछले एक डेढ़ साल से अच्छा Perform नहीं कर रहे। एक चीज़ यहाँ पे और ध्यान रखना है कि कहीं पे फंड मैनेजर अगर आपके फंड का चेंज हुआ है, अगर उसके बाद से ही उसका रिटर्न अच्छा देना नहीं हुआ, जैसे कोई फंड में अभी मैं इन्वेस्टेड हूँ और उसका फंड मैनेजर आज चेंज होता है, अब इसके बाद से इस पूरे साल में वो फंड अच्छा Perform नहीं किया, उसके बाद फिर अगले साल वो अच्छा Perform नहीं किया, ये भी फंड मैनेजर का चेंज होना भी एक ट्रिगर पॉइंट होता है। तो हमेशा कम से कम दो साल का मिनिमम आप देख के चले कि दो साल तक अगर फंड बढ़िया Perform नहीं करता है तो ही आप फंड को चेंज करें। एक साल के रिटर्न के ऊपर ना इन करने का ना आउट करने का अपना डिसीजन बनाए, मिनिमम दो तीन साल का तो लेके चले। और फर्स्ट टाइम इन्वेस्टमेंट जब हम करते हैं तो मिनिमम पाँच साल का आपको देखना चाहिए रिकॉर्ड, और, और अच्छा होगा अगर आप ऑल टाइम का देख के करते हैं तो। अगर ऑल टाइम का देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि लंबे टाइम में फंड कैसा Perform कर रहा है। अब एक साल में नब्बे परसेंट का रिटर्न दे दिया, लेकिन ऑल टाइम का रिटर्न अगर दस बारह परसेंट का आ रहा है तो उसके अंदर इन्वेस्ट मैं तो बिल्कुल नहीं करूंगा, क्लियर कट। मेरा एक साल में पंद्रह परसेंट का रिटर्न दिया पिछले, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर ऑल टाइम का रिटर्न देख रहे हैं बीस परसेंट का रिटर्न है तो वैसे फंड के अंदर इन्वेस्ट करना मैं ज़्यादा पसंद करूंगा। तो ये ध्यान रखिए, ऑल टाइम का रिटर्न देखिए, पाँच साल का रिटर्न देखिए, एक साल का मत देखिए।